हम बात कर रहे हैं भारत बनाम वेस्ट इंडीज तीसरे टी ट्वेंटी I के बारे में। भारत ने पहले ही सीरीज दो शून्य से जीत ली है, तो जाहिर तौर पर तीसरे मैच में कई फेरबदल हो सकते हैं। मैं हूं निखिल राज, मेरे साथ चर्चा कर रहे हैं आकाश चोपड़ा। आकाश, शुरुआत करेंगे हम सलामी बल्लेबाजों से। केएल राहुल, आपको लगता है ओपन करेंगे? शिखर धवन के लिए इतनी अच्छी सीरीज नहीं गई है वनडे और टी ट्वेंटी।
बहुत अच्छी सीरीज नहीं गई है और इसी वजह से मुझे लगता है कि वो ओपन नहीं करेंगे, क्योंकि दिल तो ये चाहता था कि अगर आपको मौका मिले तो जितने आपके पास खिलाड़ी हैं उन सबको आप मौका दे दीजिए। श्रृंखला आप जीत चुके हैं, नथिंग टू लूज now, लेकिन चूंकि रन ही नहीं बनाए शिखर धवन ने, और ये सिर्फ टी ट्वेंटी की कहानी नहीं है, अगर आप पूरी वनडे श्रृंखला देखेंगे तो आप पाएंगे कि उसमें भी is been blowing hot blowing cold, लगातार अच्छे रन नहीं बनाए। तो फिर अगर आप सिर्फ अब लिमिटेड ओवर्स फॉर्मेट के प्लेयर हैं, अगर आप वाइट बॉल की cricket ही खेलते हैं, अब आपको ऑस्ट्रेलिया में जाके तीन टी ट्वेंटी I खेलने हैं, तो आप चाहेंगे कि कुछ फॉर्म तो साथ लेकर जाएं, तो मेरे विचार में तो शिखर धवन और रोहित शर्मा ही आपको ओपन करते नजर आएंगे।
ठीक है, तो फिर मिडिल ऑर्डर का क्या होगा भाई? श्रेयस अय्यर को भी लोग देखना चाहते हैं, उनकी जगह बनेगी?
देखना तो मैं भी चाहता हूं, लेकिन आ, आ, मुझे लगता यहां पर भी नहीं है कि उनकी जगह बनने वाली है, क्योंकि के एल राहुल ने भी कोई बहुत रन नहीं बनाए, टेस्ट cricket अच्छा खेल नहीं रहे थे। अगर वो दो टेस्ट मैचेस की बात करें वेस्ट इंडीज के खिलाफ, वनडे cricket में तो मौका ही नहीं मिला। अब यहाँ पे जब मौका मिला है तो आप उनको तो बाहर बिठाना नहीं चाहेंगे। अगर उनको आप बाहर नहीं बिठाएंगे, मनीष पांडे को आप मौका देना चाहते हैं, आप ऋषभ पंत को भी दो मौकों के बाद अगर बाहर का रास्ता दिखा देंगे तो फिर उनके साथ भी न्याय नहीं होगा। तो श्रेयस अय्यर दिल तो चाहता है कि खिला लो, लेकिन प्रैक्टिकली मुझे लगता है कि बहुत डिफिकल्ट है उनको भी मौका देना।
चलिए, शिखर के लिए आपने कहा कॉन्फिडेंस बूस्टर हो सकता है, उनको खिलाना चाहिए, आगे बड़े दौरे आ रहे हैं। कुछ उसी तरह से इस वक्त स्थिति में है युजवेंद्र चहल, तीसरे वनडे के बाद हमने देखा है कुछ खास फॉर्म में नहीं रहे, तो उनके लिए मौका होगा। आप कुलदीप भी रेस्टेड है इस मैच में।
उनके साथ तो मुझे वैसे बहुत सहानुभूति है, क्योंकि हाँ। ऐसा उन्होंने कुछ गलत किया ही नहीं है। मतलब आप कोई गलत करे आप उसको सजा दे तो बात समझ में आती है, जहां किसी खिलाड़ी ने कोई गलती नहीं की, जब जब खेला तब तब अच्छा खेला, लेकिन आ, उसके बावजूद टीम में जगह नहीं बन पा रही। तो निखिल उसकी समस्या यह है कि जो टीम की ग्यारह है ना, जब उसकी सिलेक्शन की बात करते हैं तो फिर आप न्याय नहीं ढूंढते, आप संतुलन तलाशते हैं। और इस टीम में इस वजह से नंबर वो सात के ऊपर वनडे cricket की बात थी तो वहां जाडेजा आ गए, जब टी ट्वेंटी की बात की तो कृणाल पंड्या आ गए, तो फिर उनकी जगह नहीं बन पा रही। आप उनको जरूर खिलाना चाहते हैं, हो सकता है आप उनको खिला भी दे चेन्नई में, हो सकता है आप तीन स्पिनर्स के साथ उतर जाएं, लेकिन चाहल से ज्यादा मेरे एक और छोटा सा एक एजेंडा है, वो छोटा सा एजेंडा ये है कि शाहबाज नदीम को मौका दीजिए, क्योंकि वो एकमात्र ऐसे खिलाड़ी हैं जो ऑस्ट्रेलिया के दौरे पे नहीं जाएंगे। विराट वापस आएंगे, शहबाज बाहर चले जाएंगे, बहुत लंबा अरसा लग जाता है आपको भारतीय टीम के इर्द गिर्द पहुंचने में, लेकिन अगर यहां मौका नहीं दिया ना निखिल, तो हो सकता है कि उनको दोबारा कभी मौका मिले ही नहीं।
चलिए, बहुत अहम मुकाबला हो सकता है शाहबाज नदीम के लिए, जैसे आकाश कह रहे हैं। आखिरी सवाल आकाश, टी ट्वेंटी में लोगों को उम्मीद थी कि भाई वेस्ट इंडीज की टीम एक कड़ी टक्कर देगी, वैसा देखने को नहीं मिला है। क्या तीसरे मैच में कुछ ऐसा दिख सकता है?
देखिए, अगर जब थोड़ा सा बड़े मंच पे आप बड़े प्लेयर्स की तरफ देखते हैं। अगर कायरन पोलार्ड अपने जिस अंदाज में हम जानते हैं कि वो खेलते हैं, अगर वैसा खेल पाए तो जी हाँ, अगर कार्लोस ब्रैथवेट अपने आप को बैटिंग ऑर्डर में थोड़ा ऊपर कर पाए तो यस, हम देख सकते हैं कॉन्टेस्ट। शे होप और शिमरन हेटमायर, शिमरन हेटमायर खास तौर से उनको ये याद दिलाना पड़ेगा कि जो आपने वनडे में किया था ना, that might not be enough. हो नहीं सकता कि ये जरूरी नहीं कि आपको आईपीएल कॉन्ट्रैक्ट मिल जाए। अगर आप थोड़ा सा और पुख्ता करना चाहते हैं अपने केस को तो टी ट्वेंटी मुकाबलों में भी रन बनाने होंगे। अभी तक बल्ला खामोश है, अगर वो अच्छा खेलेंगे तो फिर मैच में थोड़ा रोमांच आ सकता है, क्योंकि अभी तक तो ऐसा लगा है कि वेस्ट इंडीज की वो टीम नहीं है जो वर्ल्ड टी ट्वेंटी जीती थी, उसकी परछाई यहां पर खेल रही है।
चलिए आकाश, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। और इतनी लंबी सीरीज भारत बनाम वेस्ट इंडीज, उसका आखिरी मुकाबला है, सभी नजरें रहेंगी चेन्नई पर।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आप अपने कमेंट्स नीचे कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं। नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकॉन यानी इस घंटी पर क्लिक कीजिए।